आई को और पिता को दोनों को अपने जीवन में एक चीज हमेशा ज्यान रखनी परिदी अब भी अगर उसको बच्चों को पैदा करने से पहले उसका नियोजन करना पर लेटा जीना नियोजन के वो बच्चे होते हैं वह ज्यादा से ज्यादा घाउव इबराहिम ओते यह पंद्वे साल का दाट्पृ के पैशे का अनुवा है नर्पास बहुत सारे मरी जाते हैं जिसको अपने बच्चों से प्राइब और वो बच्चे इत्राइब वाजी है आई वड़ी को पीट के आई कुछ बोले उसको मारते आई वड़ी के कंट्रोल में नहीं रहते जब उस बच्चों के बारे में पूरी हिस्ट्री लेता हूं तो अंप में जाके पता चलता है कि वो बिना नियोजन के उस्पन हुए बाई एक्सिडेंट तो मेरा आप सभी को ये विनम्र विलेदन है कि जिनको अपने बच्चे पेजस्त्री पपस्त्री संसकारी समाच कर्मी राष्टवादी धर्व के प्रती स्रद्धा रखने वाले आई वड़ी की सेवा करने वाले ऐसे बच्चे अगर चाहिए तो उस लिए नियोजन करना पड़ेंगा विला नियोजन के वो बच्चे नहीं होते हैं को सबस्ते पहरा कաुए करते सारे काम के लिए नियोजन करते हैं घर बांगने के लिए नियोजन करते हैं तो ऐसा ही नियोजन आपको करना है अब नियोजन करना है यह पहली बात जहां देखिए बिना नियोजन के बच्चे होंगे तो मैंने आपके बता वो संस्कारी हो नहीं सकते हैं और आज के समय में दुखर और दुर्दयर की इस्तिती ऐसी ही है कि जादा बच्चे बिना नियोजन के ही हो रहे हैं इसलिए आईवड़िल भी परेशान है समान उनसे परेशान है देश भी उनसे परेशान यह त्रासवादी आतंकवादी देश द्रोही यह सम हमारे ही अपने बीच के बच्चे हैं लेगे लिए कैसे प्रासवादी हो गए कैसे देश द्रोही हो गए बिना नियोजन के होने के कार्ण तो नियोजन करना पड़ेगा अब नियोजन में क्या क्या करना पड़ेगा सबसे पहला नियोजन पंसकारी बच्चा अगर चाहिए प्रतापी बच बिना सहियम के अच्छे बच्चे नहीं हो सकते तो सहियम आपको अपने धीवन में रखना पड़े और वो सहियम रखने का तरीका जा है सहियम रखने का बहुत तरन तरीका है ज्यादा समय ब्रह्णचरी का पालन करना अपने ब्रह्णचरी सहियम पालने का सब्सक्राइब करना अब इस मेरा जो थियोलोगी और अन्य अप्छास है विज्यान का अब्यास है तो विज्यास के हीशास से मैं ज्यान का नहीं देना इस्प्री के लिए संयम पालना बहुत आसान है, पुरुष के लिए नहीं होता है, इसलिए कि ईश्वर ने इस्प्री का शरीर ऐसा बनाया है, जो पुरुष से ज्यादा अच्छा है, क्वालिटी में, कुछ ऐसे हार्मोंस हैं, कुछ ऐसे केमिकल्स हैं, जो इस्प्री शरीर में ही हैं, पुरुष शरीर में नहीं हैं, और वही हार्मोंस इस्प्री को ब्रह्मचर पालन करने में मदद करते हैं, तो इस्प्री को ब्रह्म आधे जीवन के बहुत तारे काम हम सहस्ता से और आसानी से करते हैं तो इसके लिए प्रयास करना पूरता है इसके वह बिना प्रयास के ही कर से तो मैं यह बात जो कह रहा हूं वह सब भरियों के लिए कि अगर अच्छी संतान चाहिए तो आपको ब्रह्मचरिका पालन करना है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब सीधा सा यह है कि आप अपने जीवन का थोड़ा ऐसा नियोजन करो जिसमें ज्यादा आपको इस्त्री के सा संतर्ग ना करना करें तो सक्स करणा है नहीं तो महिवें न फिर्फ एक पानी है ऐसा आपको अपने जीवन में कुछ नियम कमाना करें इस नियम का पालब करने के लिए तंकल्प के लिए आपको एक आउशदी की मदद लगे भी तो वह आप याद रखिए वह अवशदी है आयल का रख आयल अद्रक तो अद्रक का कुपड़ा अगर मुह में रखते चूचते रहें तो ये हमारे संकल्प को मजबूत करने में बहुत मज़िद करता किसी भी तरह का संकल्प हो ब्रह्म चरिपालन का संकल्प हो यसन मुक्ती का संकल्प हो इसे के पीछे नहीं भागने का संकल्प हो अपने जीवन में साधारन तरीके ते रहने का संकल्प हो यह सब एक संकल्प ढोचे तो हमें अखी संतान के लिए श्यम का पालन ब्रह्मचर की मदद्प करना है और कोशिश करनी है कि इस सार्व में एक या दो बार नहीं तो महीने में ज्यादा से ज्यादा योज़ता है ये आपको करना है सुरुषों को इस्त्रियों के लिए ये सहर है परल है क्योंकि भगवान ने उनको कुछ ज्यादा गुर दिये है इस मिज़ना होने का ये कारण है मने बताया कि उनके शरीर में कुछ ऐसे हार्मोंस है और पुरुष के शरीर में नहीं का नाम लेकि नहीं करना चाहता बस आपको समझाने करें तो आपको बच्चेंगा नेयोजन करना है और नियोदर इस तरीकों से करना है पहला कदम उस नियोदर का पंचल्ब करना ब्रह्म चैने का